विगत कक्षा में हमने हमारे पाठ जटायोः शोर्यम् के सप्तमः श्लोक का अध्ययन किया था। आज की कक्षा में हम इसके अष्टमः श्लोक का अध्ययन करेंगे। तो चलिए विद्यार्थियों, श्लोक की ओर अग्रसर होते हैं। सर्वप्रथम उनके शब्दों को अध्ययन करते हैं और फिर उसके बाद में उसका सस्वर वाचन करते हैं। देखिए हमारे पास में ततो अस्य सशरम चापम मुक्तामणि विभूषितम चरणाभ्याम महातेजा भवंजास्य महद्धनु। इस प्रकार से जो हमारे श्लोक थे उस श्लोक के पदों को हमने एक बार पढ़कर उसका अभ्यास किया है। अब हम इसके उच्चारण की ओर अग्रसर होते हैं। देखिए, ततो अस्य शरम चापम मुक्तामणि विभूषितम चरणाभ्याम महातेजा भभंजास्य महद्धनुः। इस प्रकार से हमारे श्लोक है। अब विद्यार्थियों, इस श्लोक के हम पदच्छेद करते हैं और पदों को जानते हैं। देखिए, ततो अस्य, ततः अस्य शशरम शशरम चापम मुक्तामणि विभूषितम, तो मुक्तामणि विभूषितम संपूर्ण पद को इसी प्रकार से यथास्थान। नीचे वाली पंक्ति को देखते हैं। चरणाभ्याम चरणाभ्याम महातेजा महातेजा भवंज अस्य, तो भवंज अस्य महत धनु महत धनु महत धनु। इस प्रकार से। चलिए विद्यार्थियों, जो हमारे पास में पदच्छेद आया है उनके अर्थ को जानते हैं। देखिए अर्थ हमारे पास में क्या है। ततः उसके बाद, अस्य जटायु ने, यहाँ पर अर्थ लिया है विद्यार्थियों, जटायु ने, अस्य का क्या अर्थ लिया इस श्लोक में, जटायु ने, सशरम बाणों से युक्त, चापम धनुष को, मुक्तामणि विभूषितम मुक्तामणियों से सुसज्जित, चरणाभ्याम अपने पंजों से, महातेजः महान तेजस्वी, भवंज तोड़ दिया, अस्य उसके, महद्धनु महान धनुष। इस प्रकार से विद्यार्थियों जो हमने पदच्छेद किया था उस पदच्छेद से जो पद आए थे उनके पदों के अर्थ को हमने जाना है। अब विद्यार्थी यहाँ पर हम एक पंक्ति निर्माण करने का प्रयास करते हैं और फिर अन्वय की ओर अग्रसर होते हैं। देखिए सर्वप्रथम अगर यहाँ पर हम देखें तो क्रियापद हम यहाँ पर लेते हैं तोड़ दिया। अब विद्यार्थियों मस्तिष्क में हमारे प्रश्न यही आएगा कि क्या तोड़ दिया, तो वहां पर हम देखते हैं कि धनुष को तोड़ दिया और फिर धनुष की विशेषताएं इस श्लोक के अंदर बताई गई है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिया गया है कि महान तेजस्वी महान धनुष, इस प्रकार से दो दो लिए हैं। धनुष को, अब वह धनुष कैसा है, बाणों से युक्त है, मुक्ता मणियों से सुसज्जित है। इस प्रकार से जो धनुष है उसको तोड़ दिया और धनुष कैसा है, मुक्ता मणियों से सुसज्जित और महान। अब विद्यार्थियों किसने तोड़ दिया, तो उत्तर है हमारे पास में जटायु ने। किससे तोड़ दिया, पंजों से तोड़ दिया, तो अर्थ क्या लेंगे, अपने पंजों से।
इस प्रकार से हम इस श्लोक से एक सामान्य अर्थ लगाकर अन्वय की ओर अग्रसर होते हैं और अन्वय से यहाँ पर अर्थ निकालने का प्रयास करते हैं। देखिए विद्यार्थियों, यहाँ पर जो हमारा श्लोक है उस श्लोक के अन्वय को जानने से पूर्व हम इसके प्रसंग के बारे में थोड़ा सा जानते हैं। देखिए, आश्मिन पद्य, इस पद्य में वर्णितम यत, वर्णित है कि कथम किस प्रकार से जटायु जटायु ने रावण से चापम भभंज, रावण के धनुष को तोड़ा, ऐसा इस श्लोक के अंदर वर्णित है। चलिए विद्यार्थियों, अन्वय की ओर अग्रसर होते हैं। ततः महातेजः, इस प्रकार से अगर लेते हैं तो विद्यार्थियों ततः यहाँ पर है और महातेजा यहाँ पर है। महत धनु, महत और उसके बाद धनु और उसके बाद अस्य, अस्य कहाँ पर है, ये रहा। और मुक्तामणि विभूषितम, मुक्तामणि विभूषितम, सहसरम, सहसरम और चापम चरणाभ्याम भभंज, चापम चरणाभ्याम और भभंज, इस प्रकार से यहाँ पर लिया गया है। अब विद्यार्थियों, हम देखते हैं कि हमारे पास में जो अन्वय है उस अन्वय से हम सामान्य अर्थ निकालने का अगर प्रयास करें तो इस प्रकार से अर्थ होगा। ततः उसके बाद महातेजः महान तेजस्वी, महद्धनु महत मतलब महान धनुष, जटायु जटायु ने अस्य, अस्य से क्या तात्पर्य, रावण, रावणस्य रावण के महान धनुष, रावण के मुक्तामणि विभूषितम मुक्तामणियों से सुसज्जित सहसरम बाणों को, बाणों से युक्त, सहसरम से क्या तात्पर्य, बाणों से युक्त चापम धनुष को चरणाभ्याम पैरों से अर्थात पंजों से भभंज तोड़ दिया। इस प्रकार से हम इसका एक सामान्य अर्थ यहाँ पर लगा सकते हैं। विस्तृत अर्थ के लिए विद्यार्थियों हम भावार्थ की ओर अग्रसर होते हैं और भावार्थ को जानने से पूर्व जो हमारे पास में अन्वय में जो पद आए हैं उनके परिचय को हम जानते हैं। देखिए यहाँ पर हमारे पास में पद है विद्यार्थियों सहसरम। सहसरम से क्या तात्पर्य है, बाण सहितम। अब यहाँ पर सशर जो शब्द है विद्यार्थियों उसके नपुंसकलिंग, द्वितीय विभक्ति और एक वचन में जो रूप बनता है वह क्या है, सशरम। चापम, चापम से क्या तात्पर्य है, चापम से हमने अर्थ लगाया था विद्यार्थियों यहाँ पर धनुष, और चाप शब्द उसके नपुंसकलिंग, द्वितीय विभक्ति और एक वचन में क्या रूप बनता है, चापम। अस्य, अस्य से हमारे श्लोक में अर्थ लगाया है रावणस्य, और यह इदम शब्द के पुल्लिंग और षष्ठी विभक्ति एक वचन का यह रूप है। धनुः, धनु से क्या तात्पर्य है, धनुः यहाँ पर धनुष नपुंसकलिंग द्वितीय विभक्ति और एक वचन का यह रूप है, धनुष यहाँ पर शब्द है। चरणाभ्याम, चरणाभ्याम से क्या तात्पर्य है, पादाभ्याम, यहाँ पर गलत लिखा हुआ है इसे हम सही कर लेते हैं, पादाभ्याम क्या होगा विद्यार्थियों, पादाभ्याम।
ठीक है, आगे की ओर चलते हैं। चरण शब्द है, उसके पुल्लिंग तृतीय विभक्ति और द्विवचन में क्या रूप बनता है? चरणाभ्याम। भवंज, भवन से क्या तात्पर्य है? भग्नम कृतवान। यहाँ पर भंज धातु है। अब धातु का प्रसंग है तो लकार आएगा, पुरुष आएगा और वचन आएगा। तो यहाँ पर भंज धातु है, उसके लिट लकार प्रथम पुरुष और एक वचन में क्या रूप बनता है? भवंज। इस प्रकार से विद्यार्थियों जो अन्वय के अंदर हमारे सम्मुख पद आए थे उनके पदों के परिचय को हमने जाना है। अब हम भावार्थ की ओर अग्रसर होते हैं विद्यार्थियों। जो हमारा श्लोक है वह श्लोक किस भाव को प्रकट करता है वह हम जानते हैं। देखिए, तदनंतरम उसके पश्चात महातेजस्वी, महान तेजस्वी जटायु, जटायु ने अस्य अर्थात रावण से रावण के मुक्तामणि विभूषितम, मुक्तामणियों से सुसज्जित बाणम बाण को, चापम धनुष को, विशालम धनुष और विशाल धनुष को चरणाभ्याम पंजों से भग्नम कृतवान तोड़ दिया। इस प्रकार से इस श्लोक का भावार्थ है। चलिए विद्यार्थियों और प्रगाढ़ता से समझते हैं और इसके हिंदी अनुवाद को देखते हैं। उस महाबलशाली पक्षीराज जटायु ने अपने तीखे नाखून वाले पंजों से रावण के मुक्तामणियों से सुसज्जित बाणों से युक्त धनुष को तोड़ दिया। इस प्रकार से यहाँ पर हिंदी अनुवाद दिया गया है। अब विद्यार्थियों आगे की ओर चलते हैं और इस श्लोक से जो प्रश्न निर्माण की प्रक्रिया है उसको समझते हैं और उसके उत्तर देते हैं कि श्लोक से किस प्रकार से प्रश्न बनाए जा सकते हैं और उनके उत्तर दिए जा सकते हैं। देखिए यहाँ पर हमारे पास में सर्वप्रथम विद्यार्थी प्रश्न के तौर पर हमने लिया है क्रियापद। क्रियापद को समझते हैं फिर आगे की ओर प्रश्न का निर्माण करते हैं। देखिए भवंज, भवन से क्या तात्पर्य है? भग्नम कृतवान अर्थात तोड़ दिया। अब प्रश्न बनाएंगे हम कि कह भवंज किसको तोड़ दिया? तो यहां पर विद्यार्थी हम देखते हैं कह भवंज, तो कह भवंज से क्या तात्पर्य है? महातेजः भवंज, महान तेजस्वी को तोड़ दिया। अब महान तेजस्वी क्या है? तो विद्यार्थियों महातेजः काभ्याम भवंज, महान तेजस्वी को किससे तोड़ दिया? तो विद्यार्थियों यहां पर आएगा चरणाभ्याम। तो महान तेजस्वी को किससे तोड़ दिया? चरणाभ्याम। चरणाभ्याम से क्या तात्पर्य है? पंजों से। तो अर्थ क्या लेंगे? महातेजः चरणाभ्याम भवंज, महान तेजस्वी को पंजों से तोड़ दिया। इस प्रकार से यहां पर हमने अर्थ लगाया। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। महातेजः किम चरणाभ्याम भवंज, तो महान तेजस्वी को यहां पर किम के स्थान पर क्या लिखेंगे? धनुः। तो उत्तर होगा महातेजः धनुः चरणाभ्याम भवंज, महान तेजस्वी धनुष को पंजों से तोड़ दिया। इस प्रकार से हमारा अर्थ है। और प्रश्न क्या बनता है यहाँ पर? महान तेजस्वी को किससे महान तेजस्वी को किससे तोड़ दिया? यहाँ पर ऐसे अर्थ लगाते हैं। की ओर अग्रसर होते हैं विद्यार्थियों। द्वितीय प्रश्न पर क्या है? महातेजः कीदृशम धनुः चरणाभ्याम भवंज। महान तेजस्वी किस प्रकार के धनुष को पंजों से तोड़ दिया? तो महत, महत से क्या तात्पर्य है? महान। तो महान तेजस्वी महाधनुष को पंजों से तोड़ दिया। महातेजः कीदृशम ससरम चापम अस्य रावणस्य महत धनु की महत धनु च चरणाभ्याम भवंज। महान तेजस्वी किस प्रकार के बाणों से युक्त धनुष को अस रावण के महाधनुष को और रावण के महाधनुष को पंजों से तोड़ दिया। तो वह किस प्रकार था, किस प्रकार से था विद्यार्थियों? मुक्तामणि विभूषितम, मुक्तामणियों से सुसज्जित। अर्थ क्या लगाएंगे देखिए, महान तेजस्वी मुक्तामणियों से सुसज्जित बाणों से युक्त धनुष को रावण के महान धनुष को और रावण के महान धनुष को पंजों से तोड़ दिया। इस प्रकार से विद्यार्थियों हमने प्रश्न भी बनाए और उनके उत्तर भी यहाँ पर दिए हैं। अब विद्यार्थियों अगले श्लोक के लिए मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।